किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से smart kheti kisani चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोयाबीन में जब फूल आते हैं उस समय पर हमें कौन सी फंगिसाइड डालना चाहिए, क्योंकि किसान भाइयों काफ़ी ज़्यादा मार्केट में फंगिसाइड उपलब्ध है, अलग अलग कंपनियों ने फंगिसाइड बनाई है, लेकिन जब फूल आते हैं हमारे सोयाबीन की फसल में उस समय पर हमें अच्छा वाला फंगिसाइड उपयोग करना चाहिए जिससे कि हमें अच्छे रिजल्ट मिल सके। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि फूल आते हैं जब हमारे सोयाबीन में उस समय पर हमें कौन सा फंगिसाइड डालना चाहिए। अगर हम हमारी फसल में कोई सा फंगिसाइड डालते हैं तो किसान भाइयों उसके बारे में हमें पूरी जानकारी होना चाहिए कि इसके अंदर कौन से टेक्निकल आते हैं, ये किस प्रकार से काम करता है, इसकी मार्केट में क्या कीमत है और ये कौन सी कंपनी की है। अगर हम इससे डालेंगे तो हमारी फसल को क्या नुकसान होगा, क्या फ़ायदा होगा, और Priaxor का उपयोग करने से कौन कौन से रोगों को कंट्रोल करता है और हमें कितने दिन का रिजल्ट मिलता है हमारी फसलों पर, और इसका हमें डोज क्या लेना चाहिए, इन सब के बारे में हमें पता होना चाहिए, तभी हम उस प्रोडक्ट को यूज़ करें या उपयोग करें। तो आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं। उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाला जो भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। मैं हूं आपका दोस्त गोविंद गुजर और आप देख रहे हो smart kheti kisani चैनल। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BASF की जो Priaxor fungicide आती है उसके बारे में पूरी डिटेल में बात करेंगे। ये फंगिसाइड काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, काफ़ी किसान भाई इस फंगिसाइड को जानते हैं और काफ़ी फेमस है ये मार्केट में। अब अगर हम BASF की Priaxor के बारे में बात करें कि इसे हम कौन कौन सी फसलों में डाल सकते हैं, तो सोयाबीन, कपास, मक्का, उड़द, मूंगफली, मूंग, इन सब में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। और बात करेंगे आगे इस वीडियो में कि क्यों हम इसी फसलों में क्यों डाल सकते हैं, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। अब अगर हम BASF की Priaxor के बारे में बात करें कि इसके अंदर कौन से टेक्निकल आते हैं, तो इसके अंदर दो टेक्निकल आते हैं। पहला जो आता है पायराक्लोरोस्ट्रोबिन, जो कि 333 ग्राम प्रति लीटर आता है, प्लस दूसरा जो आता है फ्लुओक्सापायरोसाड एक सौ सड़सठ ग्राम प्रति लीटर एससी फॉर्म में आता है। एससी फॉर्म का मतलब है किसान भाइयों सस्पेंशन कंसल्टेंट, मतलब लिक्विड गाढ़े फॉर्म जैसा शहद आता है, इस टाइप से इसका केमिकल आता है। किसान भाइयों अगर हम बात करें कि जो पायराक्लोरोस्ट्रोबिन जो आता है वो एक स्ट्रोबिलिन्स ग्रुप का एक फंगिसाइड है। और अगर हम स्ट्रोबिलिन्स ग्रुप की बात करें तो स्ट्रोबिलिन्स के जितने भी फंगिसाइड होते हैं काफ़ी अच्छे रिजल्ट देते हैं हमारी फसलों पर। ये फंगिसाइड प्रिवेंटिव एंड क्रिएटिव दोनों प्रकार से कार्य करता है हमारी फसलों पर। का मतलब ये है कि जब हमारी फसल पर रोग आने रहता है, यदि उससे पहले आप इसका स्प्रे करते हो तो आने से बचाता है, और यदि आपकी फसलों पर रोग ऑलरेडी आ चुका है तो उसके बाद भी अगर आप स्प्रे करते हो तो भी आपकी फसलों को के रोगों को ये अच्छे से कंट्रोल करता है। इसके अलावा इन फंगिसाइड में ट्रांसलुमिनल एक्शन का भी कार्य करती है, मतलब कि जब आप स्प्रे करते हो तो जब स्प्रे करते हैं तो पत्ते के ऊपर दवा डलती है। यदि मान लो फंगस पत्ते के निचली सतह पर लगी है तो पत्ता जो है उसको निचली सतह पर भी एब्जॉर्ब करके जो फंगस है उसे आसानी से कंट्रोल कर लेता है। इसके अलावा जो दूसरा टेक्निकल है फ्लुक्सापायरोक्साइड, ये एक कार्बोक्सामाइड ग्रुप का फंगिसाइड है। आजकल मार्केट में कार्बोक्सामाइड ग्रुप के बहुत कम फंगिसाइड उपलब्ध है। आजकल मार्केट में कार्बोक्सामाइड ग्रुप के बहुत कम टेक्निकल अवेलेबल है, जिसके कारण से कि जो हमारी फंगस है उसमें रेजिस्टेंस पावर बहुत कम है, इसके कारण मार्केट में ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। अब अगर हम BASF की फिक्सर फंगिसाइड के बारे में बात करें पेस्ट कंट्रोल की, तो ये पाउडरी मिल्ड्यू को कंट्रोल कर लेती है, डाउनी मिल्ड्यू को कंट्रोल कर लेती है, रस्ट और ब्लास्ट को भी कंट्रोल कर लेती है, लीफ स्पॉट को भी कंट्रोल कर लेती है, एंथ्रेक्नोज को भी कंट्रोल कर लेती है, राइजोक्टोनिया को भी कंट्रोल कर लेती है, एरियल ब्लास्ट को भी कंट्रोल कर लेती है, अल्टरनेरिया लीफ को भी कंट्रोल कर लेती है, रूट ब्लाइट को भी कंट्रोल कर लेती है और पोस्ट ब्लाइट को भी ये आसानी से कंट्रोल कर लेती है। और किसान भाइयों, इसके अलावा इसके अंदर स्ट्रोबिलेंस ग्रुप का टेक्निकल होने के कारण ये फाइटोटोनिक का भी काम करती है। फाइटोटोनिक से मतलब है किसान भाइयों कि आप यदि BASF का जो फिक्सर आता है उसका स्प्रे करते हैं आप अपनी फसल पर, तो ये एक टॉनिक का भी काम करती है। मतलब किसान भाइयों कि फंगस के साइड में एक टॉनिक का भी काम होगा। आप देखेंगे आपकी फसल पर तो एकदम से जो आपकी पत्ती है वो एकदम बिल्कुल हरापन और एकदम फ्रेश दिखेगी इसका स्प्रे करने से, और फसल की ग्रोथ अच्छी होगी, जिससे कि आपकी उत्पादन में भी आपको वृद्धि मिलेगी। अगर हम बात करें कि इसका कौन-कौन सी फसलों पर अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा, तो वैसे तो आप सभी प्रकार की फसलों में डाल सकते हो। अगर हम मैं बात करूँ तो मुख्यतः आप मूंगफली, कपास, सोयाबीन, मूंग, उड़द और मक्का की फसल में आप इसे डाल सकते हैं। अगर हम इसके डोज की बात करें तो प्रति एकड़ जो डोज लेना है वो आपको 120 ml का लेना है। वही अगर हम पंद्रह लीटर का जो पंप आता है उसकी बात करें तो 12 से 14 ml प्रति पंप आपको मिलाना चाहिए। और जब आपने स्प्रे किया लगभग 1 से 2 घंटे बारिश नहीं होना चाहिए, तभी आपको इस दवाई का रिजल्ट मिलेगा। और अगर हम इसके रिजल्ट टाइम की बात करें, अगर आप आज इसका स्प्रे करते हो तो आने वाले 15 से 20 दिन तक आपकी फसल में फंगस का अटैक नहीं आएगा। अब अगर हम बात करें कि मूंगफली, कपास, सोयाबीन, मूंग, उड़द और मक्का जैसी फसलों में हम फिक्सर फंगिसाइड का ही उपयोग क्यों करें, क्या होता है किसान भाइयों कि ये जो फसलें हैं इसमें जितनी फंगस आती है हमारी फसलों पर उसे ये अच्छे से कंट्रोल करती है, अच्छे रिजल्ट देती है हमारी फसलों पर। और इसका स्प्रे करने से काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं, काफ़ी बेस्ट रिजल्ट देती है हमारी फसलों पर। अगर इस वीडियो को देखने के बाद जिन किसान भाइयों ने फिक्सर फंगिसाइड का उपयोग किया है वो खुद कमेंट करके बताएंगे यदि उनको अच्छा रिजल्ट मिला हो तो ज़रूर बताएं किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, जो कि मैंने आपको BASF fixer fungicide के बारे में बताया है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।